क्लास टेंथ का साइंस का चैप्टर नंबर वन जिसका नाम है Chemical Reactions and Equations, इस चैप्टर की Activity 1.7 को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास है Activity 1.7। हमारे साइंस के बुक के अंदर जो Activity 1.7 है उसे हमने डिस्कस करना है। चलो स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट पॉइंट पे आते हैं। Take a plastic mug, drill two holes at its base. देखो फर्स्ट पॉइंट में पहले तो ये बोला जा रहा है कि आपने एक प्लास्टिक का मग लेना है, तो ठीक है, हमने ये एक प्लास्टिक का मग ले लिया और उसके बाद ये बोला जा रहा है कि उसके बेस पे ना आपने दो होल्स ड्रिल कर देने हैं। तो यहाँ पे देखो ये जो नीचे इसका बेस है, यहाँ पे हमने दो होल्स ड्रिल कर दिए हैं। आगे देखें, and fit rubber stoppers to these holes. फिर ये वाले जो दो होल्स आपने किए हैं ना, यहाँ पे आपने रबड़ के स्टॉपर्स को फिक्स करना है। तो यहाँ पे ये होल्स के अंदर हमने रबड़ के स्टॉपर्स को फिक्स कर दिया। Insert carbon electrodes in these rubber stoppers. तो वो जो रबड़ के स्टॉपर्स आपने लगाए ना, उनके बीच में ये हमने दो कार्बन के इलेक्ट्रोड्स को भी इंसर्ट कर दिया। टोटल चार काम किए हैं। स्टेप नंबर वन, सबसे पहले हमने एक प्लास्टिक का मग ढूंढ लिया। स्टेप नंबर टू, उसके अंदर दो होल्स किए गए हैं। स्टेप नंबर थ्री, होल्स के अंदर फिर हमने रबड़ के स्टॉपर्स को लगाया है। जो रबड़ के स्टॉपर्स है ना, वो इसलिए लगाए हैं ताकि जब इसके अंदर पानी भरेंगे ना, तो यहाँ से पानी लीक नहीं होगा, नीचे से पानी बाहर की तरफ नहीं गिरेगा। तो रबड़ स्टॉपर्स जो है वो लीकेज को प्रिवेंट करेंगे। और उनके बीच में ना गैप होता है, रबड़ स्टॉपर्स के बीच में जगह होती है, तो वहां से ये कार्बन के जो इलेक्ट्रोड्स हैं वो हमने इसके अंदर इंसर्ट कर दिया है। कार्बन के इलेक्ट्रोड्स को आगे जाके हमने बैटरी के साथ कनेक्ट करना है ताकि इसके बीच में से करंट पास हो सके। तो इसलिए यहाँ पे ना रबड़ के स्टॉपर्स लगाने के बाद ये कार्बन के इलेक्ट्रोड्स को भी कनेक्ट कर दिया। फर्स्ट पॉइंट क्लियर हो गया आपको। आगे चलते हैं, सेकंड पॉइंट पे आते हैं। सेकंड पॉइंट में कह रहे हैं connect these electrodes to a six volt battery. तो यहाँ पे ये जो दो इलेक्ट्रोड्स हमने लगाए थे ना, कार्बन के इलेक्ट्रोड्स, इसको आगे फिर हमने एक बैटरी के साथ कनेक्ट करना है। ठीक है जी, तो ये हम एक सिक्स वोल्ट की बैटरी लेके आ गए हैं और वायर्स को यूज करके ना हमने इलेक्ट्रोड्स को ये बैटरी के टर्मिनल्स के साथ कनेक्ट कर दिया। बस इतना ही करना था। तो ये हमारा सेकंड पॉइंट भी कंप्लीट हो गया। आगे चलते हैं, थर्ड पॉइंट पे आते हैं। थर्ड पॉइंट में कह रहे हैं fill the mug with water. अब इसके अंदर आपने पानी डालना है, तो ठीक है, हमने पूरी तरह से इसको पानी से भर दिया है। पूरा एकदम ऊपर तक तो नहीं भरा, लेकिन ये जो कार्बन के इलेक्ट्रोड्स हैं ना, ये तो पूरे के पूरे पानी के अंदर इमर्स्ड होने चाहिए। कार्बन के जो इलेक्ट्रोड्स हैं वो पानी के अंदर पूरी तरह से डूबे होने चाहिए। तो देखो आपने इतना पानी तो डालना है कि कार्बन के जो इलेक्ट्रोड्स हैं ना, वो पूरी तरह से पानी के अंदर इमर्स गए।
Such that the electrodes are immersed. उसके बाद देखो, add few drops of dilute sulphuric acid. अब ये भाई साहब सल्फ्यूरिक एसिड लेके आ गए हैं, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, और इसकी कुछ ड्रॉप्स भी यहाँ पे इंसर्ट कर दिए हैं। पहले ये वाला जो मग था ना उसको पानी से भर दिया, उसके बाद उसके अंदर डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के कुछ ड्रॉप्स आपने डालने हैं। वो इसलिए ताकि जब हम स्विच ऑन करें ना तो करंट आसानी से इसके अंदर से, वाटर के अंदर से पास हो सके। ये जो सल्फ्यूरिक एसिड के कुछ ड्रॉप्स डाले जा रहे हैं ना, वो वाटर को कंडक्टिंग बनाने के लिए डाले जा रहे हैं ताकि करंट आसानी से इसके बीच में से पास हो सके। क्लियर हो गया? आगे चले नेक्स्ट पॉइंट पे आए। Take two test tubes filled with water. ये देखो, take two test tubes filled with water and invert them over the carbon electrodes. उसके बाद ना आपने दो और टेस्ट ट्यूब्स लेनी है। वो जो दोनों टेस्ट ट्यूब्स हैं पूरी तरह से पानी से भरी होनी चाहिए। फिर वो जो पानी से भरी हुई टेस्ट ट्यूब्स हैं ना दो, उन दोनों को आपने ये जो कार्बन के इलेक्ट्रॉड्स है ना इसके ऊपर इन्वर्टेड पोजीशन में रखना है, उल्टा करके रख देना है। डायग्राम में ध्यान से देखना, ये बीच में आपको कार्बन के इलेक्ट्रॉड्स नजर आ रहे हैं। कार्बन के इलेक्ट्रॉड्स के ऊपर हमने टेस्ट ट्यूब्स को उल्टा करके रखा हुआ है, और ये वाली जो टेस्ट ट्यूब्स थी ये पानी से भरी हुई थी, उसको आपने इन्वर्टेड पोजीशन में उल्टा करके इन दोनों कार्बन के जो इलेक्ट्रॉड्स है ना, एक एक टेस्ट ट्यूब को इन दोनों के ऊपर रख देना है। अब आगे देखें, फिफ्थ पॉइंट में फिर बोला जा रहा है switch on the current and leave the apparatus undisturbed for some time. इतना काम करने के बाद बस आपने फिर स्विच ऑन कर देना है। जैसे ही आप बैटरी का स्विच ऑन करोगे तो इसमें से करंट पास होना स्टार्ट हो जाएगा। अब आपने थोड़े टाइम के लिए इस सिस्टम को एज इट इज ही छोड़ देना है। उसके बाद देखना है कि क्या-क्या हो रहा है। कॉन्सेप्ट आपको करना क्या था वो क्लियर हो गया। अब मैं आपको ना एक्सप्लेन करता हूँ कि स्विच ऑन करने के बाद होगा क्या। ये डायग्राम ना हम दोबारा से बना दिया है और थोड़ा सा ढंग का डायग्राम बना दिया हमने ना, मतलब कंटेनर की जगह वो मग के बजाय बीकर को ले लिया है। अब देखो, पहले मैं एक बार आपको डायग्राम में एक्सप्लेन कर देता हूँ, उसके बाद फिर ये डिस्कस करेंगे कि जब आप स्विच ऑन करोगे और इस सिस्टम में से करंट पास होगा तो उसके बाद फिर क्या होने वाला है। पहले डायग्राम में देखो, सबसे पहले ये हमारे पास ना एक कंटेनर है। कंटेनर के अंदर यहाँ पर नीचे की तरफ हमने दो होल्स किए थे। होल्स के अंदर फिर हमने ये रबड़ के स्टॉपर्स लगाए थे। रबड़ के स्टॉपर्स इसलिए लगाए थे ताकि जब पानी भरेंगे ना तो यहाँ से पानी लीक होके बाहर की तरफ ना गिरे। और रबड़ के जो स्टॉपर्स है ना, इसके बीच में जगह होती है, तो इस जगह को यूज़ करके फिर हमने ये कार्बन के इलेक्ट्रोड्स को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया था। ये कार्बन के इलेक्ट्रोड्स ज़रूरी नहीं कि कार्बन के होने चाहिए, किसी और मेटल के भी इलेक्ट्रोड्स को यूज़ कर सकते हैं, आयरन के भी यूज़ कर सकते हैं। हमारी बुक में कार्बन लिखा हुआ है तो हम भी बार बार कार्बन ही बोल रहे हैं। तो ये हमारे पास दो कार्बन के इलेक्ट्रोड्स हैं, या किसी और मेटल के भी यूज़ कर सकते हैं तो भी एक्सपेरिमेंट हो ही जाएगा।
उसके बाद हमने एक सिक्स वोल्ट की बैटरी ली है और इलेक्ट्रोड्स को ना ये बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया। अब ध्यान से देखना, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ जिस इलेक्ट्रोड को आप कनेक्ट करोगे उसे हम बोलेंगे एनोड, और बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ आप जिस इलेक्ट्रोड को कनेक्ट करोगे उसे बोला जाएगा कैथोड। कैथोड और एनोड आपको पता है ना क्या होता है। बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ जिसको भी आप कनेक्ट करोगे उसी इलेक्ट्रोड को एनोड बोला जाएगा। एनोड वो होता है जिसकी तरफ अनायंस मूव करते हैं, अनायंस के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। जो अंदर नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स जनरेट होंगे ना, वो बैटरी के पॉजिटिव की तरफ मूव करेंगे। अनायंस एनोड की तरफ मूव करते हैं, जो अनायंस है उनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, जो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है वो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ मूव करेंगे, मतलब एनोड की तरफ मूव करते होते हैं। और बैटरी के नेगेटिव के साथ आप जिसको कनेक्ट करोगे उसे बोलेंगे कैथोड। जैसे यहाँ पे फिगर में बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ हमने इसको कनेक्ट किया हुआ है ना, तो ये हमारा कैथोड है। कैथोड वो होता है जिसकी तरफ कटायंस मूव करते हैं, कटायंस के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है और जो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स हैं वो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल की तरफ मूव करेंगे। अंदर जब करंट पास करेंगे तो जो कटायंस पैदा होंगे ना, कटायंस कैथोड की तरफ मूव करते होते हैं। क्लियर हो गया? ये वाली बात आपने याद रखनी है। बैटरी के पॉजिटिव से जिस इलेक्ट्रोड को कनेक्ट कर रहे हैं उसी को एनोड बोला जाएगा और बैटरी के नेगेटिव से जिसको कनेक्ट कर रहे हैं उसे कैथोड बोला जाएगा। दूसरी बात आपने ये, ये याद रखनी है, अनायंस एनोड की तरफ मूव करते हैं और जो कटायंस हैं वो कैथोड की तरफ मूव करते हैं। अनायंस वो होते हैं जिनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, कटायंस वो होते हैं जिनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है। तो कटायंस कैथोड की तरफ जाते हैं, अनायंस एनोड की तरफ जाते हैं। जब बीच में से करंट पास करेंगे ना तो नेगेटिवली और पॉजिटिवली चार्ज जो पार्टिकल्स जनरेट होंगे वो ऐसे मूव करना स्टार्ट कर देंगे। इतना क्लियर हुआ? अगला पॉइंट ये था, ये बैटरी के साथ कनेक्ट करने के बाद आपने ना दो टेस्ट ट्यूब ली, ली थी। ये ध्यान से देखना, ये आपको ऊपर ये टेस्ट ट्यूब नजर आ रही है, ये बीच में तो इलेक्ट्रोड है, कार्बन का इलेक्ट्रोड है, इसके ऊपर टेस्ट ट्यूब रखी हुई है और यहां पर भी इन्वर्टेड पोजीशन में उल्टा करके एक और दूसरे टेस्ट ट्यूब रखी हुई है। ये वाली जो दोनों टेस्ट ट्यूब्स है ना, ये पानी से भरी हुई थी, इनको फिर उल्टा करके इन्वर्टेड पोजीशन में इन इलेक्ट्रोड्स के ऊपर रखा हुआ है। एक और चीज ध्यान से नोटिस करो, ये जो टेस्ट ट्यूब है ना, इसके अंदर वाटर का जो लेवल है वो बाहर के कंपैरिजन में थोड़ा सा ज्यादा है। यहां पर भी आप देखो, ये टेस्ट ट्यूब के अंदर जो वाटर का लेवल है ना स्टार्टिंग के अंदर, वो बाहर के कंपैरिजन में थोड़ा सा ज्यादा है। कर लिया ना नोट आपने? चलो डायग्राम आपको क्लियर हो गया। उसके बाद आपने बस स्विच ऑन कर देना है। जैसे ही आप स्विच ऑन करोगे तो इस सिस्टम के बीच में से करंट पास होगा। अब यहाँ पे हमने वाटर को फिल किया हुआ था ना, और बीच में थोड़ा सा सल्फ्यूरिक एसिड के ड्रॉप्स डाले थे। सल्फ्यूरिक एसिड को वाटर के अंदर इसलिए ऐड किया गया था to make the water conducting, ताकि इसके बीच में से आसानी से करंट पास हो सके।
अब स्विच ऑन करने पे जब करंट पास होगा तो वाटर की हाइड्रोलिसिस हो जाएगी। हाइड्रोलिसिस का मतलब होता है कि जो वाटर है ना, वाटर में से जब करंट पास करते हैं तो वाटर में से हाइड्रोजन गैस अलग हो जाती है और ऑक्सीजन गैस अलग हो जाती है। इसी को बोला जाता है हाइड्रोलिसिस ऑफ वाटर। यहाँ पर भी डीकम्पोजिशन रिएक्शन हो रही है। इलेक्ट्रिसिटी को यूज करके, इलेक्ट्रिक करंट को यूज करके हम वाटर के डीकम्पोजिशन कर रहे हैं। जब आप इलेक्ट्रिसिटी को यूज करके डीकम्पोजिशन रिएक्शन करवाते हो ना, तो उसे बोलते हैं इलेक्ट्रोलिटिक डीकम्पोजिशन रिएक्शन। और वाटर की जो डीकम्पोजिशन होती है उसे हाइड्रोलिसिस भी बोला जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि हाइड्रोलिसिस का डायग्राम बनाओ तो यही आपने डायग्राम बनाना है और इन्हीं सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करना है। और अगर इलेक्ट्रोलिटिक डीकम्पोजिशन एक्सप्लेन करना हो तो भी आपने यही करना है। यहाँ पे हम वाटर की इलेक्ट्रोलिटिक डीकम्पोजिशन कर रहे हैं। देखो वाटर का फॉर्मूला होता है एच टू ओ, ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है। वाटर में से जब आप इलेक्ट्रिक करंट पास करोगे तो वाटर की डीकम्पोजिशन हो जाएगी। ये वाटर में से जब आप करंट पास करोगे ना तो इसमें से हाइड्रोजन गैस अलग हो जाती है और ऑक्सीजन गैस अलग हो जाती है इलेक्ट्रिक करंट पास करने की वजह से। इसी को बोला जाता है इलेक्ट्रोलिटिक डीकम्पोजिशन। अब यहां पे देखो, आपने स्विच ऑन कर दिया था ना, जैसे ही आप बैटरी का स्विच ऑन करोगे उसके बाद सबसे पहली चीज आप ये ऑब्जर्व करोगे कि ये वाले जो इलेक्ट्रोड्स हैं ना, ये जो कार्बन के इलेक्ट्रोड्स हैं, इनकी आउटर बाउंड्री पे आप देखोगे कि ना बुलबुले उठ रहे हैं, ऐसे बबल्स आपको जनरेट होते हुए नजर आएंगे। ये दोनों कार्बन इलेक्ट्रोड्स पे आपको क्या नजर आएगा, बबल्स नजर आएंगे। यहाँ पे भी बबल्स जनरेट हो रहे होंगे, यहाँ पर भी बबल्स जनरेट हो रहे होंगे, दोनों इलेक्ट्रोड्स पे बबल्स जनरेट हो रहे होंगे, लेकिन एक जगह पे ना बबल्स ज्यादा जनरेट हो रहे होंगे। आप ना देख के बता पाओगे कि एक इलेक्ट्रोड पे जो बबल्स हैं वो थोड़े से कम पैदा हो रहे हैं, दूसरे इलेक्ट्रोड के ऊपर जो बबल्स हैं वो ज़्यादा क्वांटिटी में पैदा हो रहे हैं। जहाँ पर बबल्स कम पैदा हो रहे हैं ना, वो एनोड होगा। एनोड वाले इलेक्ट्रोड पे जिसको आपने बैटरी के पॉजिटिव के साथ कनेक्ट किया है, वहां पे जो बबल्स पैदा हो रहे हैं वो कम है, क्योंकि वहां पे ना ऑक्सीजन गैस पैदा हो रही है। जिसको बैटरी के नेगेटिव के साथ कनेक्ट किया है कैथोड, यहाँ पे ज्यादा क्वांटिटी में आपको बबल्स ऊपर की तरफ उठते हुए नजर आएंगे, क्योंकि यहाँ पे ना हाइड्रोजन गैस पैदा हो रही है। अब जैसे जैसे बबल्स ऊपर की तरफ जाएंगे वैसे वैसे यहाँ पे जो वाटर लेवल है ना, वाटर लेवल नीचे आना स्टार्ट हो जाएगा। आपने बैटरी का स्विच ऑन किया, स्विच ऑन करते ही आपको क्या नजर आएगा, दोनों कार्बन इलेक्ट्रोड्स पे आपको बुलबुले उठते हुए नजर आएंगे, बबल्स जनरेट होते हुए नजर आएंगे। एक तरफ बबल्स की क्वांटिटी ज़्यादा होगी, दूसरी तरफ बबल्स की क्वांटिटी कम होगी। जहाँ पे बबल्स कम पैदा हो रहे हैं वहाँ पे मतलब ऑक्सीजन जनरेट हो रही है, और जहाँ पे बबल्स ज़्यादा जनरेट हो रहे हैं वहाँ पे हाइड्रोजन गैस पैदा हो रही है।
बबल्स जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाएंगे वो इस टेस्ट ट्यूब के अंदर का जो पानी है ना उसे डिस्प्लेस करेंगे, तो धीरे धीरे यहाँ पे जो वाटर लेवल है वो नीचे की तरफ आना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर भी दूसरे टेस्ट ट्यूब के अंदर भी, दोनों टेस्ट ट्यूब में धीरे धीरे वाटर लेवल नीचे की तरफ आना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि ऊपर की तरफ तो अपना गैस एक्यूमुलेट होना स्टार्ट हो गई है। ये एनोड वाली जगह पे ऑक्सीजन गैस जनरेट हो रही है और ये कैथोड वाली जगह पे हाइड्रोजन गैस जनरेट होगी। ये भी आपको याद होना चाहिए, कैथोड पे हाइड्रोजन गैस जनरेट होने वाली है। यहाँ पे इस वाले टेस्ट ट्यूब के अंदर हाइड्रोजन गैस एक्यूमुलेट होनी स्टार्ट हो जाएगी, वाटर लेवल नीचे की तरफ आएगा और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस इकट्ठी हो जाएगी और यहाँ पे एनोड पे ऑक्सीजन गैस इकट्ठी होना स्टार्ट हो जाएगी। जब थोड़ी देर हो जाएगी ना, मतलब ये वाटर लेवल काफ़ी नीचे आ चुका होगा, उसके बाद ये वाली जो टेस्ट ट्यूब्स हैं एक एक करके आपने दोनों टेस्ट ट्यूब्स को बाहर निकाल लेना है। और बाहर निकालने के बाद ना एक जलती हुई जो मैस्टिक है उसको टेस्ट ट्यूब के माउथ के पास लेके जाना है। जिस टेस्ट ट्यूब के अंदर हाइड्रोजन गैस होगी तो वहां पे जैसे ही आप मैस्टिक को पास लेके जाओगे ना, आपको पॉपिंग साउंड सुनाई देगी, क्योंकि hydrogen gas burns with a popping sound. तो जैसे ही पॉपिंग साउंड आएगी तो उससे ये साबित हो जाएगा कि यहाँ पे जो गैस इकट्ठी हुई थी वो हाइड्रोजन गैस है। और ऑक्सीजन की प्रेजेंस को ऐसे चेक कर सकते हैं, जो मैस्टिक आपके पास है ना, आप उसे बुझा दो, पहले आप मैस्टिक जलाओ फिर आप उसे बुझा दो। बुझी हुई मैस्टिक को जब आप इस टेस्ट ट्यूब को बाहर निकाल के इसमें इंसर्ट करोगे तो वो दोबारा से जल उठेगी। तो इससे ये साबित होता है कि अंदर ज़रूर ऑक्सीजन गैस है, क्योंकि जो ऑक्सीजन गैस है ना वो कंबशन को सपोर्ट करती है। तो इसलिए किसी हॉट फ्लेमेबल स्टिक को जब किसी ऐसे टेस्ट ट्यूब के अंदर इंसर्ट किया जाएगा जिसमें ऑक्सीजन है, then the hot flammable stick will reignite itself. जो हॉट फ्लेमेबल स्टिक है ना वो दोबारा से जल उठेगी। किसी बुझी हुई माचिस की तीली को आप डालोगे ना टेस्ट ट्यूब के अंदर, वो दोबारा से जल उठेगी। इससे ये साबित होता है कि यहाँ पे इस वाले टेस्ट ट्यूब के अंदर ऑक्सीजन गैस प्रेजेंट थी। क्लियर हो गया आपको एक्सपेरिमेंट पूरा? चलो ये वाला डायग्राम आपको आना चाहिए अच्छे से, ये वाली रिएक्शन आपको याद होनी चाहिए। अब आगे जो observation है ना, सारे के सारे observation के पॉइंट्स भी मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट पॉइंट है, we will observe formation of bubbles at both the electrodes. दोनों इलेक्ट्रोड्स पे, कैथोड पे भी और एनोड पे भी, सबसे पहली चीज जो आप ऑब्जर्व करोगे ना वो यही है कि बबल्स बनने स्टार्ट हो गए हैं। We will observe formation of bubbles. Second point पे आते हैं, these bubbles displace water in the test tubes and level of water in test tubes starts falling. जैसे जैसे बबल्स ऊपर की तरफ जाएंगे, दोनों टेस्ट ट्यूब्स के अंदर वाटर का जो लेवल है वो धीरे धीरे नीचे आना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि स्टार्टिंग के अंदर तो स्टार्टिंग के अंदर ये वाली जो टेस्ट ट्यूब्स है ना, यहाँ पे वाटर है, जैसे जैसे बबल्स ऊपर की तरफ जाएंगे तो वो इस जगह पे इकट्ठा हो जाएंगे, तो उसकी वजह से वाटर नीचे की तरफ आना स्टार्ट हो जाएगा। दोनों टेस्ट ट्यूब्स के अंदर ना वाटर का लेवल धीरे धीरे नीचे आता जाएगा, क्योंकि अब वहां पे गैस एक्यूमुलेट हो रही है। एनोड पे ऑक्सीजन गैस एक्यूमुलेट होगी और जो कैथोड है वहां पे जो आपने टेस्ट ट्यूब रखी हुई है उसके अंदर हाइड्रोजन गैस इकट्ठी होगी। क्लियर हो गया सेकंड पॉइंट। आगे चलें थर्ड पॉइंट पे आते हैं। Gas in the test tube covering cathode is found to be hydrogen. जिस टेस्ट ट्यूब को आपने कैथोड से कवर किया था, कैथोड को आपने जिस टेस्ट ट्यूब से कवर किया था वहां पे हाइड्रोजन गैस पैदा हो रही है और उसकी प्रेजेंस ऐसे चेक होती है, hydrogen gas burns with a popping sound, hydrogen gas burns with a popping sound. Experiment हो जाने के बाद, मतलब जब पाँच छः मिनट हो जाएंगे बबल्स को एक्यूमुलेट होते हुए, फिर आप टेस्ट ट्यूब्स को बीकर में से बाहर निकालोगे और एक जलती हुई मैस्टिक को टेस्ट ट्यूब के माउथ के पास लेके जाओगे तो आपको पॉपिंग साउंड सुनाई देगी। अगर पॉपिंग साउंड आ रही है ना तो इसका मतलब अंदर जरूर हाइड्रोजन गैस है, क्योंकि hydrogen gas burns with a popping sound. और हाइड्रोजन कहाँ पे आएगी? कैथोड पे आएगी। नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट पे आते हैं। Gas in the test tube covering anode is found to be oxygen. और जिस टेस्ट ट्यूब से आपने एनोड को कवर किया था वहां पे आपके पास ऑक्सीजन गैस होगी। ऑक्सीजन गैस के प्रेजेंस को ऐसे चेक कर सकते हैं, when a hot flammable stick is inserted in the test tube it starts burning because oxygen supports combustion. आप एक मैस्टिक को जलाओ, फिर एकदम से उसे बुझा दो। बुझी हुई मैस्टिक को अगर आप टेस्ट ट्यूब में डालोगे जिसमें ऑक्सीजन है तो वो दोबारा से जल उठेगी। अगर आप किसी हॉट फ्लेमेबल स्टिक को, फ्लेमेबल स्टिक वो होती है जिसको थोड़ी सी, जिसको अगर फेवरेबल कंडीशंस पे लेना तो दोबारा से वो जल उठेगी। ऑक्सीजन कंबशन को सपोर्ट करता है, तो जहां पर भी ऑक्सीजन की क्वांटिटी ज़्यादा होगी ना तो वहां पे कोई हॉट ऑब्जेक्ट है तो वो एकदम से बर्न होना स्टार्ट हो जाएगा। तो हॉट फ्लेमेबल स्टिक को जैसे ही हम इंसर्ट करते हैं टेस्ट ट्यूब के अंदर, अगर वो दोबारा से बर्न होना स्टार्ट हो जाता है तो इससे ये साबित होता है कि वहां पर टेस्ट ट्यूब के अंदर जरूर ऑक्सीजन गैस है, क्योंकि ऑक्सीजन कंबशन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है। क्लियर हो गया। लास्ट पॉइंट आपका ये है, the amount of hydrogen gas is double the amount of oxygen. Volume के हिसाब से अगर देखा जाए ना तो जो हाइड्रोजन गैस है वो ऑक्सीजन गैस से डबल क्वांटिटी के अंदर जनरेट हो रही है, क्योंकि वाटर के फॉर्मूले को आप देखो ना, जो वाटर का फॉर्मूला है एच टू ओ है उसके अंदर, H two O, मतलब ऑक्सीजन के एक एटम के पीछे हाइड्रोजन के दो एटम्स हैं। तभी जैसे हमने स्विच ऑन किया था ना, तो दोनों इलेक्ट्रोड्स पे बबल्स जनरेट हो रहे थे, लेकिन ये कैथोड वाली जगह पे ज़्यादा बबल्स जनरेट हो रहे थे क्योंकि वहाँ पे हाइड्रोजन गैस एक, एक, क्योंकि वहाँ पे हाइड्रोजन गैस इकट्ठी हो रही है। हाइड्रोजन गैस की जो क्वांटिटी है वो ऑक्सीजन के कंपैरिजन में डबल होगी बाय वॉल्यूम, मास के हिसाब से नहीं, वॉल्यूम के हिसाब से हाइड्रोजन गैस डबल क्वांटिटी के अंदर जनरेट होगी।